उत्तरप्रदेश के लखिमपुर खिरी में किसानों की हत्या के बिरोध में केंद्रिय अग्रेह राज्य मंत्री अजय मिश्र की बढ़खास्तगी और हत्या आरोपी सभी दोश्यों की गिरफतारी की मांग को लेकर जहारखन प्रदेश कांग्रेस कमीटी के तमाम बरिय पद्रित कारियों ने राजभवन के समक्ष एक दिवसिय मौन ब्रत रखा कारेकरम में प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर, ग्रामन बिकास मंत्री आलमगीर आलम, क्रिशी मंत्री बादल पत्र लेक, कारेकारी अध्यक्ष सहजात अनवर, सहित जहारखन कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता और कारेकरता मौजूद रहे मौके पर मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि कांग्रेस पार्टी किसी विशेश समय पर अपना विरोधर्ज नहीं करती, बल्कि किसानों के साथ बीते 11 महिने से खड़ी है, सुनिये क्या कहा कांग्रेस के राजेश ठाकुर, जो प्रदेश अध्यक्ष है कांग्रेस कह रही है कि जब तक ये तीन काला कानून वापस नहीं ले लिये जाते हैं, ये किसानों के लिए देथ वारेंट है, जिसको आपने आंदोलन जीवी कहा, जिसको आपने टुकरे टुकरे गैंग कहा, जिसको आपने प्रायुजीत किया बात कहां तक आप पहुंच कि यह देखने वाली बात है गिरियार राजमंत्री के बेटे द्वारा जो कुक्रित किया गया वो पूरे देश में उससे किसानों में आक्रोस है और वो आपको पूरे देश में देखने को मिल भी रहा है अब जब हमने जाच की मांग की है तो जो मैकमा आपके अधिन डैरेक् गिरियार राजमंत्री है कैसे हम नयाय की उम्मीद करें जब पांस से छे दिन फाइयार होने में लग जाते हैं और वो डैरेक्ट आरोपी हैं और उसके बावजूर्द भी उनकी गिरफतारी नहीं होती है वो टीवी में बाइड देते हैं मिडिया में चलते तो संका पैदा होता है कि उनकी परिवारों को लिया देना और साथ ही इनकी मंसा क्या है उद्योगपती मित्रों के हवाले किसान के हीतों को जो इन्होंने बेचने का काम किया है धीरे धीरे इसके पन्ने जो एग्रिमेंट के हो खड़ते जाएंगे और इस देश को यहां के वासियों को यह पिछले दस महिने से किसान आंदोलन रथ हैं, कोई सुनने वाला नहीं है, पहले किसानों के आंदोलन को कुचलने के लिए पूरी ताकत प्रधान मंतरी जी ने लगा दी, अब किसानों को कुचलने के लिए उनका गिरे राज मंतरी का बेटा पूरी ताकत लगा करके किसानों क कुचलने का काम किया बाब जूद अब तक कोई वैसी कारवाई नहीं हुई जो इतने बड़ी घटना के बाद होनी चाहिए थी सुप्रीम कोट ने संग्यान लिया हमारे आधनिये नेता राहूल गांधी जी लियंका गांधी जी जब वहां पहुँच गई तब दवाब में व मिल जाए और उनके पद का लाब उनके बेटे को नहीं मिल जाए इस वी आज हम लोगों ने पूरे देश में मौनवरत रखने का काम किया है उसी सिलसले में आज हम लोग जारखंड के राजभौन के समक्ष जो है दस वज़े से एक वज़े तक मौनवरत रखे हैं निशित स्थान मंत्री जी में जराशी नेतिकता होगी तो आज साम तक मंत्री ग्रेलाज मंत्री बरखास दब करें लगातार 11 महिना से किसान के अंदोलन के साथ औंग्रेस पार्टी जुड़ी थी है। जो लखिमपूर खिरी में जो घटना घटी है निश्ची तोर पर लोकतंतों को स्रमसार कर दिया है। जब जहां पर उस लोगों से मिलने जा रहे थे उनको रोका गिया। और यहां से भी हमारे यहां से जारकन से लिकर दूसरे राज से लोगों भी कुछ करने जा रहे थे। उसको रोका गिया है। तब जाकर उनको मिलने दिया है। इस्तिवाद देने के लिए बाद करें तभी अंदलन हम लोगा कर देगा। कि रिमत्रे क्या बोल रहे थे किसानों के कि आंदलन कुछलने की बात कर रहे थे। आंदलन कुछलने की बात कर रहे थे। और उनके बेटे ने आंदलन कार्यों को ही कुछल दिया। हम मौन रहकर आज कांग्रेसी जन पूरे देश में मौन रहकर संदेश दे रहे हैं हम किंदे सरकार को बाजबार की सरकार को कि बहुत हुआ संबेदर हिंता परदास निकले का देश संबेदर स्रशील बनिये लोगों को बचाईए, लोगों के सुरिश्चा देजिए लोगों के मांगों पर बिचार किजिए, किसानों के मांगों पर बिचार किजिए किसान से आज भी, आज के दिन में भी जबकि जिडिपी में क्रिशी का जो ये हिस्सा घट गया है पावजूद रोजगार का सबसे बड़ा सुरूथ अगर कोई है इस देश में तो किसानी ही है किसानी और उसको आप किसी तरह से उसको तिन कानून जो बना करके किसानी को किसी को खतम करने की साजीश कर रहे हैं वो गलत है इसलिए किसान आंदोने रथ है किसानों को मदद करने की जूरत है देश हीत में धन्यवाद मैं अनुशी लोजा और आप देख रहे थे द्रिश्टी ना